बहुत लोगों के मन में ये डाउट था E M R S exam के कितने Form भरे गए हैं और State Wise और Subject Wise, ठीक है, इसके बारे में बात कर रहे होंगे आज हम। और आज हम Form करेक्शन के जो डाउट आए थे ना, रिसेंट वीडियो जो मैंने डाली थी, तो उसमें Form करेक्शन किसको किसको करना चाहिए, ठीक है, किसको करेक्शन कहाँ कहाँ हो सकता है, इन सब चीज़ों के बारे में मैंने आपसे बात की थी। तो उसमें बहुत से डाउट आए थे जिनको मैं आज क्लियर क्लियर जो है कर रहा हूँ इस वीडियो में। अब सबसे पहली बात है कि यहाँ पे आपके एग्जाम से रिलेटेड सिलेबस के अकॉर्डिंग सारे के सारे टॉपिक कवर करे जा रहे हैं, सारे के सारे सब्जेक्ट आपके जो है कवर करे जा रहे हैं। जैसे कि मैं बात करूं कि आपका जो teaching aptitude है ना, वो हमने लगभग थ्योरी पूरी कंप्लीट कर ली है और अभी हम प्रैक्टिस कर रहे हैं। ओके, तो प्रैक्टिस कर रहे हैं हम अभी, और जो मॉक टेस्ट भी डिस्कस करे जा रहे हैं आपके, किससे रिलेटेड मॉक टेस्ट आप यहाँ पे जो है आपके हर सब्जेक्ट के, जैसे आपका जो है मैथ्स हुआ, ठीक है, इंग्लिश हुआ, आपकी रीजनिंग हुई, सारे सब्जेक्ट के आपके जो है मॉक टेस्ट यहाँ पे सॉल्व कराए जा रहे हैं और बहुत ज़्यादा यूजफुल रहेगी वो वीडियो आपके लिए। सभी की प्रैक्टिस आपकी, मतलब आपका जो कंप्लीट कोर्स कहना चाहिए ना, फ्री, एकदम फ्री बिल्कुल यूट्यूब पे है और बेस्ट है। आप अब बेस्ट मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि आप खुद एक बार जाके देखो वहां पे और आप खुद कंपेयर करो, जिसने कोई पेड कोर्स ले रखा होगा ना वो कंपेयर करो यहाँ की फ्री वीडियो से, आपको खुद पता चल जाएगा कि क्या है अंतर यहाँ पे। तो आपको ना खुद समझ में आ जाएगा कि क्या बेस्ट है आपके लिए। ओके, तो आप देख सकते हो यहाँ पे प्रैक्टिस चालू है हर चीज की और आपके एग्जाम की जो है ना कंप्लीट तैयारी यहाँ पे हो जाएगी। अब हम बात करते हैं सबसे पहले State Wise और आपके जो है Subject Wise कितने Form भरे गए हैं। तो सबसे पहली बात है, आप हर प्लेटफॉर्म में, हर कमेंट सेक्शन में जो है मैसेजेस में ये चीज़ें पूछते रहते हो, तो और ये ज़्यादा जो है इफेक्टिव नहीं है। जो चीज़ आप पूछते हो ना वो ज़्यादा कहना चाहिए मायने नहीं रखती, आपकी तैयारी मायने रखती है, तो इस पर आपको ज़्यादा ध्यान ना ही दो तो भी चल जाएगा काम। अब बहुत लोग परेशान हो रहे थे ना, तो मैं उनको बता दूं कि ये सभी की जानकारी हम ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं। आपको ये पता होगा ना, R T I, right to information, इसका हमें अधिकार है कि हम कोई भी जो गवर्नमेंट से रिलेटेड कोई भी योजनाएं हुई या फिर कोई भी एग्जाम करवा रहे हैं ना, एग्जाम कंडक्ट करवा रहे हैं, उसमें हम कुछ भी पूछ सकते हैं कि कितनी पोस्ट हैं, ठीक है, कितने Form फिल करे गए हैं, तो ये सारी चीजें आप आर टी आई लगा के पूछ सकते हो। अब आर टी आई कैसे लगती है, आर टी आई आप उसी प्लेटफॉर्म में जाके लगा सकते हो या आर टी आई का एक ऑप्शन ही आता है, मतलब सर्च करोगे आर टी आई करके तो वहां से, तो ज़्यादा बेटर रहेगा कि आप जिस एग्जाम का Form भरे हो आपने वहीं जाके लगाओ। तो वहाँ पे आपका एक Form रहेगा, उसको फिल करना है और दस रुपये जो है आपको भर के जमा करना पड़ता है। तो ये आपको जमा नहीं करना है, ये काम आपका मैं कर दूंगा। ओके, तो ये आपका जो काम है ना मैं कर दूंगा। लेकिन जब मैंने बात की ना वहां से, तो मुझे पता चला कि फिर से Form फिलअप होने वाले हैं, तो फिर से Form फिलअप होंगे तो जो है इनकी संख्या बढ़ेगी, इसलिए अभी वो नहीं बता सकते। मतलब अभी हम करेंगे तो आएगी भी नहीं जल्दी, ठीक है, आर टी आई लगाएंगे तो। इसलिए पहले जब कंप्लीट Form भर जाते हैं ना, फिर से रजिस्ट्रेशन डेट ओपन होती है Form भरने की, तो जब ये डेट ओपन हो जाएगी और जब पूरे Form भर जाएंगे ना, उसके बाद हम आर टी आई लगा के मैं आपको कंप्लीट जानकारी दूंगा, वो भी फैक्ट के साथ। अभी मैं कुछ भी बताऊंगा ना, अब जैसे मान के चलिए मैं पोल करवा लेता हूँ आपसे, या फिर मैं गूगल Form भरवा लेता हूँ आपसे, तो इससे ज़्यादा ना इफेक्टिव तरीके से हम ला नहीं पाएंगे चीज़ों को। जब फैक्ट के साथ चीज़ें रहती हैं तो उसमें थोड़ा सा हमें देखने में भी सही लगता है, तो फैक्ट के साथ चीज़ें देखेंगे। अब मान के चलिए हमारे चैनल से जुड़े ज़्यादा जुड़े हैं जो मैथ्स वाले हैं, तो वो मैथ्स वाले ज़्यादा रह जाएंगे आपके, जबकि एक्चुअल में मान के चलो कंप्यूटर वाले ज़्यादा हों, इंग्लिश वाले ज़्यादा हों, तो हम कुछ कह नहीं सकते ना। इसलिए जो है जब एक्चुअल जानकारी हमारे पास, एक्चुअल डाटा जो आ जाएगा ना, तब मैं आपको इन चीज़ों के बारे में बताऊंगा, ठीक है। और आर टी आई मतलब आपको समझ में आ गया होगा, आप किसी भी एग्जाम में जो है आर टी आई लगा सकते हो। ओके, और अब आपको कहीं भी परेशान नहीं होना है, बस आपको अपनी तैयारी पे ध्यान देना है। जैसे ही सब चीज़ें होती हैं ना, कोई भी नोटिफिकेशन आती है, सबसे पहले आपको मैं बताऊंगा, ठीक है। पी डी एफ से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है आपको तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है टेलीग्राम की, आपको वहां से पी डी एफ मिल जाएगी। ओके, अब हम नेक्स्ट देखते हैं। अब आपके डाउट आ रहे थे, ठीक है, डाउट देखते हैं हम। ये जो वीडियो मैंने पोस्ट की थी इससे रिलेटेड आपके डाउट थे। अब एग्जाम कब होगा, तो मैं आपको बता दूं, सबसे पहले तो ये क्वेश्चन आना ही नहीं चाहिए आपके माइंड में, ठीक है। एग्जाम कब होगा, तो क्या आपकी प्रिपरेशन जो है वो पूरी हो चुकी है, कंप्लीट हो गई है? नहीं हुई है तो आप अपनी प्रिपरेशन पे ध्यान दो। एग्जाम जब होने के होंगे तभी होंगे और सबके एक साथ होंगे, ठीक है। तो इससे रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। मैंने बहुत बार आपको बताया है, वीडियोस बना के भी बताया कि एग्जाम कब होंगे ना, ये मैं भी आपको नहीं बता सकता। एक वीडियो बनाया है जहां पे मैंने बात की थी वहां से, जो एन टी ए है वहां की कस्टमर सर्विस, जो कस्टमर केयर नंबर होता है ना, वहां से बात किया था। तो वहां पे भी उन्होंने बताया कि जब तक अथॉरिटी डिसाइड नहीं करती है ना, जब तक अथॉरिटी टीम एक नोटिफिकेशन नहीं निकालेगी, तब तक कोई भी नहीं बता सकता कि एग्जाम कब होंगे। ओके, तो आप किसी भी चैनल में जाके पूछ लो, या आप किसी भी कमेंट में जाके पूछो, किसी से किसी भी मैसेज करके पूछ लो, तो कोई भी एग्जैक्ट जानकारी आपको नहीं देगा। अब मान के चलिए मैं मेरे से पूछ रहे हो आप, तो मैं कहूंगा आपको, मैंने मान के चलिए अक्टूबर बोल दिया, ठीक है, पर अक्टूबर में एग्जाम नहीं हो गया, इससे पहले हो जाते हैं, अगस्त में हो जाते हैं, तो क्या होगा, आपका ही नुकसान होगा ना, आपकी तैयारी आप उस हिसाब से करने लगोगे फिर। तो इसलिए है सही है कि आपके पास समय है मान के चलो, उसको यूटिलाइज करो, उसको अच्छे से पढ़ो और यही सोचो कि आपका एग्जाम जो है ना बहुत पास है, बहुत नज़दीक है। ओके, अब हम देखते हैं। हाँ, और कुछ लोगों को है डाउट कि हमें फॉर्म करेक्शन करने की ज़रूरत है क्या नहीं है, क्योंकि हमने सब चीज़ें सही भरी है, नहीं भरी है तो क्या कमी होगी उसमें। तो आपने जब फॉर्म भरा होगा ना तो उसकी जो है प्रिंट निकलवाया होगा, आपने खुद भरा होगा तो आपके पास पी डी एफ के फॉर्म में प्रिंट होगा, तो आप जाइए और उस उसको अच्छे से देखिए एक बार कि कहीं नाम से रिलेटेड कोई गड़बड़ तो नहीं है, कहीं आपने कोई चीज़ एक्स्ट्रा तो नहीं डाल दी है, क्या आपको पी डब्ल्यू डी का डालना था और आपने नहीं डाला है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है ना वहाँ पे आप चेंजेस कर सकते हो, जो मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया, तो आप वहाँ से जाके जो है इन सब चीज़ों के बारे में देख सकते हो। अब हम देखते हैं, सर मैं अदर में बी एड अप्लाई किया है पर ग्रेड के जगह परसेंटेज में कर दिया, तो यदि मैं बताऊं, यदि ग्रेड में पूछा गया था और आपने परसेंटेज में कर दिया, या फिर आपने ऑप्शन वहां पे ऐसा चूज करके वो परसेंटेज में भर दिया जबकि आपको जो है प्राप्तांक भरने थे, जैसे नंबर्स में भरने थे, परसेंटेज में नहीं भर के, तो आपकी ये गलती मानी जाएगी। तो आपको करेक्शन करने की जरूरत है, बिल्कुल आपको करेक्शन करना पड़ेगा। ओके, अब हम नेक्स्ट देखते हैं, सर EMRS का एग्जाम जो है कब तक होगा एंड टीचिंग मेथोडोलॉजी में में लिए आपकी वीडियो सफिशिएंट रहेगी या कुछ और भी। तो मैं आपको बता दूं, जो हम टीचिंग एप्टीट्यूड की बात कर रहे हो ना, पेडागोजी की बात कर रहे हो आप, तो पेडागोजी जो है, जो मैंने आपको पढ़ा रहा है, कोई भी चीज मैं आपको बताऊं ना सफिशिएंट नहीं हो सकती। जैसे आप वोकैब कर रहे हो तो वोकैब आप सफिशिएंट कर सकते हो, याद कंप्लीट वोकैब कर सकते हो? बिल्कुल भी नहीं कर सकते। क्या हम एक वीडियो में आपको कंप्लीट बता सकते हैं? नहीं बता सकते। तो मैंने ये बताया आपको, वीडियो में भी बताया है कि पर्याप्त है ये वीडियो, लेकिन आपको एक्स्ट्रा हाथ पैर चलाने पड़ेंगे, ठीक है। अब मान के चलिए आप मैथ्स पढ़ते हो कहीं से, मैथ्स वाले होगे तो वो ज़्यादा बेटर तरीके से समझ पाओगे। मैथ्स पढ़ते हो आप, कहीं से भी पढ़ते हो, उन्होंने हर टाइप के आपको क्वेश्चन बता दिए, ठीक है, लेकिन एग्जाम में फिर भी नए टाइप के क्वेश्चंस बन जाते हैं। तो क्या आप सर को दोष दोगे वहां पे कि उन्होंने हर टाइप के तो बता दिया? तो वो ना एग्जैक्ट टाइम जितने में बेटर और बेस्ट हो सकता है, बेस्ट की बात करें, जितना बेस्ट हो सकता है उतना बेस्ट देने की कोशिश करता है कोई भी टीचर। हर टीचर अपना हंड्रेड परसेंट देता है जिस टाइम में वो जिस समय में है। यदि हम एक साल की बात करें तो एक साल के अंदर और इम्प्रूवमेंट आएगा, जैसा कि आपने पढ़ा ही होगा कि जो है जन्म से लेकर मृत्यु उपरांत तक जो है सीखता है, हर मानव सीखता है। पेडागोजी की भाषा में आप जानते हो ये चीजें, तो इम्प्रूवमेंट आते रहता है। तो ये चीजें हैं, तो आप समझ गए होंगे इस चीज को।
ठीक है। और जो हम प्रैक्टिस करेंगे ना, प्रैक्टिस कर रहे होंगे या प्रैक्टिस करेंगे हम, तो आप वहां से भी क्वेश्चन डिस्कस कर लोगे और जो चीज़ें मैंने वहां पे कवर करवा रखी हैं और भी ऐसा कुछ लगता है मुझे कि मुझे ऐड करना चाहिए तो मैं आपकी ऐड करके कोई वीडियो बना दूंगा उस उस चीज़ में, ठीक है। जैसे कि आपकी पहले जो मैंने करिकुलम पढ़ाया था ना, उसमें मैंने अप्रोचेस नहीं पढ़ाया था, ठीक है, अप्रोचेस जो है मैंने छोड़ दिया था, तो वहां पे फिर से मैंने अप्रोचेस की एक वीडियो बना दिया आपके लिए, ठीक है, क्योंकि उस टाइम में अप्रोचेस जो है टाइप नहीं हो पाया था, तो इसलिए हमने उस चीज़ को नहीं किए थे, ठीक है। तो इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। इसका जवाब सभी को मिल गया होगा, बहुत से क्वेश्चंस आते हैं ऐसे, तो सफिशियंट है उस टाइम में, लेकिन आपको एक्स्ट्रा हाथ पैर भी मार रहे हैं, एक्स्ट्रा आपको कहीं से मिलती है चीजें तो वहां से भी पढ़नी है आपको। ओके सर प्लीज बताएं, मैंने फोटो का बैकग्राउंड जो है व्हाइट नहीं डाला है, तो क्या ये करेक्ट करना होगा, प्लीज बताएं। तो मैं बता दूं, यदि आपने ना हर जो भी एग्जाम है सभी में बोला जाता है कि आपका जो फोटो का बैकग्राउंड जो है ना वो हमेशा व्हाइट होना चाहिए, ठीक है। व्हाइट ना हो तो ऐसा कलर हो जो लाइट कलर हो, ओके। लाइट कलर मतलब आप समझ गए होंगे कि मतलब एग्जैक्ट सफेद ना हो के थोड़ा बहुत चल जाता है, लेकिन सफेद से रिलेटेड कोई कलर होना चाहिए, ठीक है। लाइट कलर जो कि आप जानते हो ना, किसी भी कलर का लाइट कलर होना चाहिए। अब बैकग्राउंड जो है डार्क नहीं होना चाहिए आपका, तो और ज्यादातर कोशिश यही करें कि आपका जो बैकग्राउंड है ना वो व्हाइट रखें, ठीक है। व्हाइट बैकग्राउंड ही चलेगा तो आपको बिल्कुल करेक्शन करना पड़ेगा, ठीक है। और यदि नहीं करोगे तो हो सकती है बाद में प्रॉब्लम आ जाए, एडमिट कार्ड में प्रॉब्लम आ जाए, इसलिए रिस्क क्यों लेना हमें, इसलिए आप जो जब भी करेक्शन की डेट आती है ना तो आप करेक्शन कर लीजिएगा, ओके। अब करेक्शन की फीस की बात करें हम तो आप देख रहे हो पंद्रह सौ दो हजार रुपये तक वसूले हैं इन्होंने, तो हो सकता है मे बी चांस की ये सौ रुपये रखें, पाँच सौ रुपये रखें, लेकिन करेक्शन की कुछ ना कुछ फीस जो है आपकी होगी ही होगी, ओके। नेक्स्ट देखते हैं हम, हाँ please explain in English sir, ठीक है। तो सूर्या जी या सूर्या सर, मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे ना बहुत मैं कोशिश करूंगा जहाँ पे इंग्लिश बताने की ज़रूरत होगी, लेकिन यहाँ पे ना हिंदी वाले ज़्यादा जुड़े हुए हैं, इसलिए मैं ज़्यादा कोशिश करता हूँ कि हिंदी में ही बताऊँ चीज़ों को। इंग्लिश में भी हम देख रहे हैं, कंटेंट की बात करें तो आपको कंटेंट बिल्कुल इंग्लिश में हम कोशिश कर रहे हैं कि आपका जो कंटेंट है ना वो इंग्लिश में भी हो, ठीक है। और जो पी डी एफ है ना, पी डी एफ वहाँ पे मैंने इंग्लिश और हिंदी दोनों में कर रखा है, दोनों में बता रखा है। आप टेलीग्राम में जुड़े होगे तो आपको पता होगी चीज़ें, तो इंग्लिश और हिंदी दोनों में मिलेगी आपको चीज़ें। और अभी की बात करूँ ना प्रैक्टिस क्वेश्चन, तो मैं यही कर रहा हूँ, जैसे कि आप देख रहे होगे कि जो पेडागोजी है, टीचिंग एप्टीट्यूड है, उसकी प्रैक्टिस नहीं आ पा रही है, तो मैं वहीं कंसर्न कर रहा हूँ कि मुझे जो है दोनों लैंग्वेज में मिले, ताकि मैं आपको बेस्ट से बेस्ट चीज़ दे सकूँ, सभी को हेल्प हो सके, यही चीज़ मैं सोच रहा हूँ। अब देखते हैं हम आगे। सर पी जी टी इंग्लिश के लिए बी एड ज़रूरी है? बिल्कुल ज़रूरी है। बी एड के बिना आप कोई भी फॉर्म नहीं भर सकते। सिर्फ जो I T वाले हैं ना, कंप्यूटर वाले, सिर्फ शायद उनको ही ये अलाउ किया गया है कि आप भर सकते हो बिना बीएड के। ओके, तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। सर हमने तो अप्रैल में Form भर दिया थे भर दिया था, क्या फिर से भरने होंगे, प्लीज़ रिप्लाई। तो मैं आपको बता दूं कि आपको Form भरने की फिर से बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। यदि आपने Form सही सही भरा है तो आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि फिर से Form निकल रहे हैं ना, वो उन लोगों के लिए निकल रहे हैं जिन्होंने अभी तक Form नहीं भरा था, तो वो लोग Form भरेंगे, ना कि जिन्होंने भर चुका है वो। हाँ, यदि आपने कोई मिस्टेक की है तो वो ज़रूर से सुधार लें, एक बार अपने प्रिंट करवा के या जहाँ भी प्रिंट रखा होगा आपका जिस भी Form में, तो उसको एक बार चेक जरूर कर लें, कोई प्रॉब्लम होगी तो उसमें करेक्शन हो जाएगा जब करेक्शन डेट आएगी तो। लेकिन यदि उसके बाद आप फड़फड़ाते हो कि इसमें करेक्शन होना चाहिए था, इसमें हो जाता तो सही रहता, तो फिर वो नहीं हो सकता। आप कितनी ही मेल कर लें, कितनी ही पहुंच लगा लें वहां पे, तो ये चीज़ चेंजेस जो है आपका नहीं हो पाएगा। ओके, तो ये इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। और भी जो भी डाउट होंगे आपके तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं आपका रिप्लाई कर दूंगा। I hope कि आपको चीज़ें समझ में आ गई होगी और क्लासेस जो चल रही हैं वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगी, आप चाहें तो उनको देख सकते हो। Okay, thank you.